एक चीज यहां पर जो हम देखेंगे अब feature encoding के हवाले से और वो है कि pandas की library को हम कैसे use कर सकते हैं feature encoding के लिए और इस step को हम quickly देखके फिर हम आगे चलते हैं मैं screen share करता हूँ यहां पर हम use करेंगे pandas use pandas बलके मैं इसको ने code में ले जाता हूँ नीचे ताके जो पिछली assignment आपको दी है वो खराब ना हूँ use pandas for feature encoding हम pandas को use करते हैं feature encoding के लिए और उसके लिए for example मैं tips का data ले आता हूँ tips के data के अंदर आपको भी पता है कि हमारे पास कुछ इस तरीके से data है ठीक है अब हम क्या करेंगे pandas get dummies function को use करेंगे और हम data को encode कर सकते हैं for example मैं day का data जो है उसे encode करना चाता हूँ pandas.get dummies की base पे तो इसको अगर मैं df के अंदर pandas की base पे जो हमने day को convert किया है यह अगर add करो it's showing me an error for sure I know that single column नहीं है यह तो we have to do it like this then we will see तो होता क्या है कि जहां पे हमारा day का column हा रहा है उसको यह proper true and false की base पे यहां पे convert कर देता है इस तरीके से data में तो यह हमारे पास get dummies बन जाती है ठीक है यानि कि यह dummy values बन जाती है Thursday yes है कि no है Friday yes है कि no है Saturday yes है कि no है Sunday yes है कि no है तो यह हमारे पास इस तरीके से data बन जाएगा one data frame का आप इसको data frame के अंदर convert करके then you can actually concatenate in the same way जैसे हमने one hot encoding को किया था but pandas get dummy को आप इस तरीके से use कर सकते है राइट जी और pandas get dummy का एक और function होता है हमारे पास on tips data set जो हम लगा सकते हैं say for example हमारे पास यहां पे हमने data यह वाला ले लिया और मैं चाहता हूँ के sex के column के उपर pandas.pd.get dummies का हम यह वाला जो है example use करें मैं इसको run करता हूँ same example हमारे पास आरी है male and female ठीक है लेकिन इसके बाद हम किस तरीके से यह पूरे कर पूरे data frame को utilize कर सकते हैं यानि कि हम अगर machine learning में इस तरह की encoding करते हैं then how can we actually use this kind of encoding उसके लिए हम क्या करेंगे मैं यहां से इस तरीके से remove करता हूँ हमारे पास data आ गया def.head करने के बाद अब हम क्या करते हैं sorry for that हम यहां पर क्या करते हैं use करेंगे pandas.get dummies और इसके लिए हम क्या करते हैं say for example हमारे पास one hot बलके इसको simply get underscore dummies लिखते हैं is equal to हम करते हैं pd.get dummies day आ गया हमारे पास day आने के बाद हम simply कुछ इस तरीके से भी कर सकते हैं कि यहां पर पहले tips दे दें and then we can add बलके इसको df लिखा था हमने data का नाम comma columns is equal to और इसके अंदर हम लिख सकते हैं day for example तो यह हमारे पास get dummies आ गया अब हम क्या कर सकते हैं आपके पास encoded हो जाएगा using pandas get dummies function and that's little bit important जब आप इसको utilize करते हैं यह एक one hot encoding की type है लेकिन zero one के बजाए यहां पर true false आ जाते हैं this was very simple to use pandas as well और अक्सरोकात हम यह भी काम use करते हैं